आज जो आपको प्रॉपर्टी दिखाएंगे यह थ्री बेड्रूम यूनेट है बहुत ही प्यारी लोकेशन है द्वार कमोड की लोकेशन है इसकी वाकिंग डिशन से मेट्रो शेशन 200 से 300 मीटर की दूरी पर आपको मेट्रो शेशन मिल जाता है टू साइड ओपन है यह इंडिपेंडेंट यूनेट है मतलब हर फ्लोर पर सिर्फ एक उनेट है टू साइड ओपन है फ्रन साइड पर आपका 20 फूट की वाइड रोड आ जाती है और पीछे 10 साइड की आपको सर्विस लेन मिल जाती है आपको इस पर LIC होम लोन मिल जाता है फुल कार पार्किंग मिलती है लिफ्ट मिलता है यहाँ तक कि आपको यहाँ पर पाइपलेंग गैस है उसकी भी सर्विस मिल जाती है जिसके लिए आप अफ्लाय कर सकते है हर चीज आपको यहाँ अविलेबल मिलती है गेटेट कम्यूनिटी है पूरी यहाँ पर आपको पूरा गेट लगा हुआ मिलता है वाइड रोड जैसे मैंने बताया आपको वह है कार पार्किंग मिलती है फूल कार पार्किंग और सेमि फश्च आपको यह यह योनिट मिलता है जो भी आप देखेंगे वीडियो में ये sample flat में जितना अब सब कुछ मिलेगा ये हर flat में आपको वो चीज लगी हुई मिलेगी तो वीडियो के एक छोटे टूर से शुरू करते हैं फिर आपको मैं property के size, description और बाकी सब चीज़े बताता हूँ चली शुरू करते हैं जाँ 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 आँ पेचा जाँ आठा हुई मा感じा आएबे लिग हुई हुई झाल झाल दोसो प्रॉपर्टी घर के आप एंटरेंस अगर आप देखेंगे तो स्टेर्स के साथ आप देख सकते हैं बहुत सारी आपको कॉमन एरिया स्पेस मिल जाती है वेंटिलेशन है प्रॉपर विंडो यहां लगेगी इसके लाब आप देखेंगे प्रॉपर लाइटिंग है आपको स्पोर्ट लाइट्स मिलती है तेंदी इस्पोर्ट लाइट्स मिलेंगे आपको यहां इसके लाब आप कॉमन एरिया में देखेंगे लिफ्ट आजाती है बिल्कुल और साथ में आपके पूरा टाइल डेरिया आ जाता है नीचे से उपर तक देखेंगे नीचे पूरा मार्बल लगा हुआ है और यहाँ पूरा टाइल लगा हुआ है ग्रूविंग्स के साथ आपको बनी उमती है एंट्रेंस पर आप देखेंगे सब कुछ लगा हुआ है आपको यहाँ पर टाइल मिलता है तोनों तरफ mcp panel मिलेगा यहाँ पर इसका box मिल जाएगा पूरा है एंट्रेंस पर आप देखेंगे आपको wooden door मिलता है laminated wooden door है पूरा और आपको यहाँ पर एक थोड़ी अच्छी grooving मिल जाती है पूरी handles अगर आप देखेंगे सारे chrome finish handles है quality work है पूरा बहुत ही सुन्दर design है door का भी design देखेंगे area भी देखेंगे भार का काफी जादा है अब आप देखेंगे इसके बाद पीछे भी आपको same lamination में मिल जाता है पूरा door soft closing में है door भी पूरी आपकी door की grooving मिल जाती है पीछे की तरफ देखेंगे living area में काफी जादा सुन्दर design मने हुए है बहुत जादा spacious आपका पूरा living area है fully tiled है, flooring सारी आपकी आपकी वो पूरी digitally vitrified tiles लगी हुई है पीछे आप देखेंगे यहाप एक glass का काम क्या हुआ है reflective glass paints है इस तरह लकडी का woodwork का रखा है पूरा यह तो आपको वो भी design aesthetics मिल जाते हैं साथ में आप देखेंगे हाप ए security के लिए आपको पूरा electronic जो AV unit होता है वो आपको मिलता है यहाई बाट कि आप दोर को lock unlock कर सकते हैं और even जो आ रहा है उनकी आप photo वीडियो सब देख सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे living area में आपको दो fans मिलता है दो ceiling fans साथ में शांडलियर मिलता है और wall ceiling concealed light cob lights के साथ बिलकुल सामने आपको यहाँ पर आपका TV पानल देखेंगे सामने की तरफ आपको LCD पानल आगया TV setup कर सकते हैं नीचे आपको समार रखने के लिजगे दे रखिया साथ में आप देखेंगे पूरी concealed light cob light जो लगी हुई है उपर की तरफ बहुत ही सुंदर तरीके से बनी हुई है घर पे बराबर lighting भी रहती है और सुंदर decor भी रहता है living area के साथ आपको attached kitchen में जाती है kitchen का अगर आप size देखेंगे spacious kitchen है दोस्तों बहुत जादा L-shape में आपकी पूरी kitchen है पूरे slabs लगे हुए है पूरा आपका square shape में आपका पूरे kitchen मना हुआ बहुत जादा spacious kitchen है आप अपना fridge रख सकते हैं आपको handmade sink मिलता है गीले बरतन रखने के लिए rack मिलता है पूरे आप देखेंगे rose gold panel के आपको glass panels बिल जाता है यहां पर आप देखेंगे cabinets लगे हुए मिलते हैं समान रखने के लिए आपके और काफी ज्यादा आप समान रख सकते हैं अपने cutlery प्रॉकरी जो भी रखना जाए आप वह यहां रख सकते हैं इसके लाबाद देखेंगे एक बहुत ही प्यारा है यहां पर hanging lights का concept है पॉल सीलिंग मिलती है चिमनी लगी भी मिलती है पूरे का पूरा आपका marble टॉप लगा हुआ है और इवन दिवार भी आपकी पूरी टाइल मिलती है प्रॉपर प्लक पॉइंच से आपके heavy appliance, juicer, mixer, microwave उस करने के लिए फ्रिज के लिए जगे है इवन यहां पर भी आपको points दे रखें अपना समान रखने ज़ले ग्यास टोव आ गया और connection पानी का ग्यास का महासा आप आप देखेंगे आरो की जो connectivity है वो भी दे रखी है direct पानी का नलका दे रखें आरो की connectivity के लिए आपको नलका अलग से दे रखें और आपका आरो यहां पर setup हो जाएगा देख सकते हैं कितनी ज़्यादा space आपको यहां पर मिलती है आपके आरो setup के लिए इसके लावा दोस्तों अगर आप जैसे living area में भी देखते हैं living area बहुत आपको करके देंगे तो major काम हो रहा है आपको सिर्फ अपना furniture लाने है that's all अमें आपको bedroom दिखाता हूं पीछे की तरफ bedroom है और common area का आपका common washroom आ जाता है common washroom भी अगर आप देखेंगे बहुत सुंदर design में बना हुआ है पूरा anti-skit नीचे टाइल लगी हुए है दिवारो पर बहुत प्यारा pattern लगा हुआ टाइलों का washbasin और WC दोनों लगेवा मिलते हैं shower लगा हुआ मिलता है इवन अगर आप देखेंगे सारी fitting आपको मिलती है वर्ना ब्राइट की काफी अच्छी quality है काफी अच्छा काम है और geezer के लिए आपको यहां पर plug point और पानी का connection है आज जितना wallpaper देख सकते हैं wall colors देख सकते हैं वह आप अपनी पसंद का बनाग बताके वह आप करवा सकते हैं यह fully customizable option है आपको इस unit के साथ मिलता है तो wallpaper अगर आपको नहीं पसंद आ रहा कोई और design आपके मन में है वह आपको यहां पर मिल जाता है यहां पर आपको अटा टीवी पैनल सेट अप कर सकते हैं electrical connection आपको दे रखे हैं आपके डिश और टीवी के लिए यहां पर अपना टीवी लगा सकते हैं फॉल सीलिंग कंसील लाइट कोब लाइट के साथ है और electric fan दोनों मिलता है यहां पर आप देखनेंगे पीछे की तरफ सेम पैटन में आपका पूरा आपको डोर मिल जाता है, magnetic door stopper लगे हो हैं पीछे और एक बहुत spacious balcony मिल जाती है यहां पर balcony में आप अपना washing area setup कर सकते हैं पीछे पूरा grill मिल जाता है आपका protection के रहे हैं यहां पर चाहें आप अपने कबड़े सुखा सकते हैं नहीं तो आगे वाली balcony आप महां पर भ आप अपने AC setup कर सकते हैं विंडव है आपकी पूरी ventilation के लिए और उपर भी आपने अगर कुछ रखना है तो आप वो लगा सकते हैं आपको fan के switches मिल जाते हैं bedside on-off करने के लिए इवन आपको यहां पर AC का भी MCB मिल जाता है AC का switch वहां पर है और MCB आपको यहां पर मिल जाता है आप जैसे दिखेंगे fully customizable option है अगर अगेन मैं आपको बता रहा हूं आपको अगर घर की दिवारों के color change कराने wallpaper change कराने आप अपना पसंद का color बताइए and will manage the rest so it's totally honest not to worry no added cost incurred on it अब मैं आपको second bedroom दिखाता हूं इस bedroom के साथ भी अगर आप देखेंगे आपको टाइज balcony मिलेगी दोनों तरफ आपको वाट्रों मिलेगे समान रखने के लिए overhead भी समान रखने के लिए आपको जगे मिलती है 626 king size bed super king size bed भी लगा नो तो आप वो लगा सकते हैं काफी space है bed size switch मिलते हैं दोनों तरफ यहां देखेंगे ventilation के लिए proper window है AC के लिए जगे है window AC के लिए सामने की तरफ बहुत ही सुन्दर तरीके से एक यहां पर पूरा आपका है अगे यहां पर भी आपका option है दिवारों पर अगर color change करवाने है या wallpaper change कराने do let us know will manage the rest अब आपको मैं balcony दिखा देता हूं और साथ में जो मैं वाइड रोड बता रहा था वो मैं आपको दखा देता हूं इसके लावा जैसे मैं आपको balcony बता रहा था balcony देखेंगे बहुत लगा हुए कपड़े टांगने के लिए आप रसी लगाई है और आप अपने कपड़े सुपह से पीछे की तरह आप देखेंगे तो आपके washing area के लिए आपको जगे दे रखिए ड्रेन आपका बिजली का connection पानी का connection मिलता है अगे ऊपर भी देखेंगे बहुत ही अच्छी अच्छ बालके नहीं है थर्ड बेडरूम जो मास्टर बेडरूम में हम आपको वह दिखाता हूँ यह अच्छ वाश्रूम के साथ आता है फुली आपको यहां पे वेंटेलेटेड रूम मिलता है मैं जैसे आपको बताया यह प्रॉपर्टी जो है यह 75 गज ऑन पेपर से है और लगबग 85 गज के कवरेज एरिया के साथ बना हुए बहुत ही बहुत ही एस्थेटिक और बहुत ही वेल प्लांड इसका आर्किटेक्टर बना है हर रूम बहुत जादा स्पेशियस है बहुत जादा कमफर्टेबल है और फुली वेंटिलेटर है आप जैसे देखेंगे यहां पर आपको विंडो मिलती है बालकनी मिलती है बिल्कुल ऑपोजेट एंड पर आपको दूसरी बालकनी मिलती है इंडिपेंडनेट यूनिट है हर फ्लोर पर आपको एक यूनिट मिलेगा तो ऐसे ऑप्शन जो है वो बहुत कम आते हैं मार्केट में मौके का फैदा उ और जैसे मैं आपको थर्ड बेडरूम मास्टर बेडरूम बता रहा था तो अगर आप देखेंगे आपका अटाइज वाश्रूम आता है इसके साथ स्पेश्यस वाश्रूम है डबलूसी आपका शावर आपका वॉशिंग एरिया वॉश वैसन सब को सेट अप करा हूं मलता है कंसील डबलूसी लगा हुआ आप देखेंगे जो इसका फ्लेश है वो पूरा दिवार के अंदर बना हुआ है गीजर के लिए सेपरेट फिटिंग है पानी की बिजली की दोनों कनेक्शन मिलती है आप इवन ऊपर देखेंगे अगर आपने फैन लगाना है तो उसका भी प् और फुली आपका नीचे फ्लोरिंग जो है पूरी आंटी स्केट टाइल से लगिया बेडरूम जो देखेंगे यहां पर आपको LCD पानल मिल जाता है बहुत सुंदर पानल है पीछे लगी हुए है यहां पर देखेंगे प्लग कोई से रखें आप अपने टीवी और डिश की अपना बाग की डिवाइस चार्ज करने के लिए आपको सर्दियों में हीटर वगेरे सेट अप करना है तो सामने आप लगा सकते हैं नहीं तो आपको पावर को एक और पॉइंट मिल रखें अब वो भी यूज़ कर सकते हैं तो हमने औल वेदर सीजन के साबसे घर बनाया ग मैंने बताया है प्रॉपर्टी बहुत ही लिमिटेड यूनिट्स है इस पर्टिकुलर फ्लाट में यह पूरी बिल्डिंग में तो बहुत ही अट्राक्टिव और एफेक्टिव रेच मिल रहे हैं लाइसी होम लोन मिल जाता है इसके अलावा गेडिट कम्यूनिटी है इंड किलोमेटर के कम दाइरे में आपको वेगस मॉल मिल जाता है द्वारका का तो प्रॉपर्टी की लोकेशन बहुत अच्छी है इसकी यूनिट बहुत लिमिटेड है और प्राइस बहुत ही बहुत ही बहुत बहुत इन ओफर चल रहा है प्राइस के लिए आप हमें कॉल कर सकत हैं अपनी रिक्वाइर्मेंट्स बता सकते हैं और हम उससाब से आपके कस्टमाइजेशन हम आपकी प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले हम आपकी मैनेज कर लेंगे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आप जैसे और जितने लोग हैं उनका घर करीदने का सपना पूरा हो द्वारका मोर से विकास पूरी तक हम सारी रेंजेश में मैनेज करते हैं टू, थ्री और अभी हमारा एक और यूनिट आएगा जो फोर भी एचके का है ब